हेलो फ्रेंड, आप सब कैसे उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे new new tips and trick, जिससे कि आपके मुश्किल काम भी आसान हो जाएंगे और ढेर सारे पैसों की बचत होगी। तो, तो फ्रेंड, जैसे कि सर्दियों के मौसम में और ये मटर आने लगती है तो हम इन्हें एक एक छीलते हैं तो हमें जो है कि काफ़ी टाइम लग जाता है और हमारी उंगली जो है कि दर्द होने लगती हैं। तो फ्रेंड, कभी-कभी तो हमें ढेर सारी मटर छीलनी रहती है और हमारे पास इतना टाइम नहीं रहता है। तो फ्रेंड, इसके लिए मैं बहुत ही अच्छा तरीका लेकर के आई हूँ। तो सबसे पहले आपको गैस पे पानी को गर्म कर लेना है। तो पानी गर्म हो चुका है और पानी को जो है कि अच्छे से गर्म करना है। इसके बाद आपको इसमें मटर डालनी है इस तरह से। ये देखिए, आपको जितनी भी मटर छीलनी हो आप सारी मटर को इसमें डाल दीजिएगा और इसे पाँच दस मिनट के लिए इसी तरह से आप रख दीजिएगा। तो इससे क्या होता है, इसके जो छिलके रहते हैं वो बहुत ही सॉफ्ट हो जाते हैं। तो फ्रेंड, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो फ्रेंड, इस पानी को जो है कि हम निकाल देंगे। तो ये देख सकते हैं, पानी को निकाल दिया है। इसके बाद हम मटर को एक कपड़े में इस तरह से फैला देंगे, ये देख सकते हैं, ताकि इसमें जितना पानी हो सारा सूख जाए। इसके बाद फ्रेंड, आपको मटर छीलने के लिए लेनी है एक कटोरी। आप कोई सी भी कटोरी ले सकते हैं, वो आपको लेनी है यहाँ पे मटर और एक कटोरी, और कटोरी को इस तरह से हम खिसका देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, ये बहुत ही आसान तरीका है मटर को छीलने का। तो इस तरह से आप जो है कि मिनटों में ढेर सारी मटर जो है कि छील सकते हैं फ्रेंड, और इसमें एक भी बीज नहीं रह जाते हैं। इस तरह से आप जो है कि मटर को फटाफट छील सकते हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड, ये बहुत ही अच्छा तरीका है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कभी-कभी जैसे कि हमें ढेर सारी मटर छीलनी रहती है और हमारे पास इतना टाइम नहीं रहता है। और फ्रेंड, दूसरा तरीका है, आपको इस तरह से लेनी है चाय वाली छन्नी। इससे भी ये देखिए आप जो है कि मटर को छील सकते हैं। इससे भी बहुत ही आसानी से जो है कि मटर छिल जाती है। तो आप एक छन्नी की सहायता से ढेर सारी मटर को छील सकते हैं। I hope आपको ये टिप्स पसंद आया होगा। अगला टिप्स है हमारा इस तरह से मिट्टी के दियों को लेकर के, जैसे कि हम दीपावली में इन दियों को जलाते हैं और जलाने के बाद इसे ऐसे ही रखे रहते हैं घर में, इनका हम यूज नहीं करते हैं। तो फ्रेंड, इसके लिए मैं बहुत ही अच्छा तरीका लेकर के आई हूँ, जिससे कि आपके दीपावली के दिए भी यूज हो जाएंगे। तो फ्रेंड, आप इसे हमेशा संभाल करके रखें, इन्हें फेंके नहीं। तो आपको लेना है इस तरह से ग्रेटर, जिससे कि हम अदरक किसते हैं। और आपको क्या करना है, लेना है दिया और दिया को इस तरह से किसना है। ये देखिए फ्रेंड, तो इस तरह से आप जो है कि दिया को अच्छे से किस लीजिएगा। तो यहाँ पे दिया को किस लिया है, ये देख सकते हैं आप। इसके बाद हमें लेना है कोलगेट, ये तो सबके पास ही होता है। तो फ्रेंड, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि लाइक करने से पता चलता है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे पेस्ट को निकाल लिया है। तो ये आपको इस तरह से थोड़ा सा पेस्ट को ले लेना है और इसको अच्छे से मिला देना है इस तरह से। ये देखिए, इसका हम एक पेस्ट बना करके तैयार करेंगे फ्रेंड। तो मैं आगे चल के बताऊंगी कि हम इस पेस्ट का कैसे इस्तेमाल करेंगे। तो ये देखिए, हमने इसे अच्छे से कोलगेट को मिक्स कर दिया है इसमें फ्रेंड। अब जैसे कि हमारे पास इस तरह के तांबे पीतल के लोटा होते हैं या बर्तन होते हैं तो वो काले हो जाते हैं। तो फ्रेंड, इस तरह से आप जो है कि मिट्टी के दिए से इसे साफ़ कर सकते हैं। तो आपको इस तरह से लोटा में इस पेस्ट को जो है कि अंदर बाहर अच्छे से लगा दीजिएगा। ये देखिए फ्रेंड, लगाते ही इसमें थोड़ी थोड़ी चमक आ गई है। तो फ्रेंड, इस तरह से अगर आप साफ़ करेंगे तो आपको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा इसे इसे साफ़ करने में, और ना ही किसी पाउडर की ज़रूरत पड़ेगी। तो फ्रेंड, इस तरह से आप जो है कि इसे साफ़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे गूंजा ले लिया है, तो गूंजा को जो है कि अच्छे से लोटा में इस तरह से घिसेंगे। तो फ्रेंड, इस तरह से आप जो है कि सभी बर्तन को चमका सकते हैं और आपकी बेकार पड़ी हुई चीज़ भी यूज हो जाएगी और आपके बर्तन भी साफ़ हो जाएंगे। तो फ्रेंड, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको इनमें से कौन सा टिप्स सबसे अच्छा लगा। देख सकते हैं फ्रेंड, ये कितने अच्छे से साफ़ हो गया है। ये देखिए, अंदर बाहर से अच्छे से साफ़ कर लिया है। इसके बाद आपको जो है कि इसे किसी साफ कपड़े से इसे पोंछ देना है इसके पानी को, क्योंकि इसके पानी को अगर पोंछेंगे नहीं तो इसमें निशान बन जाते हैं, जो कि देखने में बहुत ही बुरे लगते हैं। तो ये देख सकते हैं, लोटा चमकने लगा है। अगला टिप्स होने वाला हमारा इस तरह से स्वेटर को लेकर के, जैसे कि सर्दियों के मौसम में स्वेटर तो अब हम पहनेंगे ही, जैसे कि कभी हम मार्केट जाते हैं शॉपिंग करने या सब्जी खरीदने के लिए फ्रेंड।
तो हमें ढेर सारे पैसे ले जाने पड़ते हैं। तो जैसे कि हमारे कपड़ों में पॉकेट नहीं होती है तो हम उन्हें हाथ में ले जाते हैं, जिससे कि कई बार हमारे पैसे गिर जाते हैं या वो कहीं रह जाते हैं। तो फ्रेंड, आपको क्या कहना है, आपको लेना है यहाँ पे स्वेटर और आपको लेना है एक यहाँ पे ज्वेलरी बैग। तो दे देखिए इस तरह से हम पिन की सहायता से इसे लगा देंगे। तो इस तरह से फ्रेंड जो है कि आप इसे स्वेटर में लगा लीजिएगा और आप इसमें पैसे, ज्वेलरी कुछ भी रख सकते हैं। ये देखिए इस तरह से लगा लिया है। अब आप इसमें ज्वेलरी या अपने पैसे रख सकते हैं और किसी को पता नहीं चलेगा कि स्वेटर के अंदर पैसे रखे हैं आप या ज्वेलरी, तो आपके पैसे या ज्वेलरी चोरी भी नहीं होगी इस तरह से और किसी को पता भी नहीं चलेगा। तो फ्रेंड, इस तरह से आप सफ़र में जाते हैं या बाज़ार जाते हैं तो इसे रख सकते हैं।